भगवान श्री ramanamaharshi ने वासनाएँ और अव्यक्त प्रवृत्तियों के बारे में इस प्रकार कहा, युगों युगों तक चलने वाली सभी वासनाएँ मन को बाहर की ओर ले जाती हैं और बाहरी वस्तुओं की ओर मोड़ देती हैं। ऐसे सभी विचारों को त्यागना होगा और मन को अंदर की ओर मोड़ना होगा। इसके लिए अधिकांश लोगों के लिए प्रयास आवश्यक है। जो वासनाएँ आत्म साक्षात्कार में बाधा नहीं डालती, वे बनी रहती हैं। योग वशिष्ठ में वासनाओं के दो वर्ग प्रतिष्ठित हैं, भोग की और बंधन की। मुक्ति प्राप्त होने के बाद भी पहले वाले बने रहते हैं, लेकिन दूसरे इससे नष्ट हो जाते हैं। आसक्ति वासनाओं को बांधने का कारण है, लेकिन आसक्ति के बिना भोग बंधता नहीं है और सहज में भी जारी रहता है। दो मन नहीं है, एक अच्छा और दूसरा बुरा। मन एक ही है। यह अवशिष्ट संस्कार ही दो प्रकार के होते हैं, शुभ और अशुभ। जब मन शुभ संस्कारों के प्रभाव में होता है तो उसे अच्छा कहा जाता है। जब यह अशुभ संस्कारों के प्रभाव में होता है तो इसे बुरा माना जाता है। केवल वही ऋषि है जो सभी गुप्त प्रवृत्तियों, वासनाओं से मुक्त है। ऐसा होने पर कर्म की प्रवृत्तियां उसे कैसे प्रभावित कर सकती हैं जो गतिविधि से पूरी तरह से अनासक्त है। पहचान का ऐसा अनुभव, जैसा कि ramanamaharshi को था, हमेशा या सामान्य रूप से मुक्ति में परिणत नहीं होता। यह एक साधक के पास आता है, लेकिन अहंकार की अंतर्निहित प्रवृत्ति इसे फिर से ढक देती है। चमत्कार यह था कि महर्षि के बारे में कोई बादल छाए नहीं थे, अज्ञानता में कोई पुनरावृत्ति नहीं हुई थी। वह तब से एक आत्मा के साथ पहचान के बारे में निरंतर जागरूकता में बने रहे। अच्छे और बुरे अंततः सापेक्ष रूप में ही पाए जाते थे। आत्मनिरीक्षण वासनाओं के त्याग से अधिक कुछ नहीं पाया गया। जब तक एक भी वासना बची रहती है, चाहे अच्छी हो या बुरी, तब तक हमें अवास्तविक बने रहना होगा।